आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन kaise kare इसका, तो इसके लिए फर्स्ट स्टेप आपको करना होगा, यहाँ नीचे जो आ रहा है इसके फैक्टर कर दो। तो x to the power four minus one है तो इसको क्या लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, और इसको हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस वन गुणा एक्स स्क्वायर प्लस वन, कहाँ से अपने a square minus b square a minus b गुणा ए प्लस बी के सूत्र से। अगेन यहाँ पर इसको ध्यान से देखो, इस टर्म को अगेन क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, एक्स माइनस ए गुणा एक्स, एक्स माइनस एक गुणा एक्स प्लस एक, और इसके है जो आगे फैक्टर नहीं होंगे, यानी ये आपका यहाँ नीचे आ गया एक्स माइनस एक गुणा एक्स प्लस एक गुणा एक्स स्क्वायर प्लस एक। अब यहाँ पर इतना करने के बाद हम क्या करते हैं, इस फंक्शन की तुलना करते हैं आंशिक भिन्नों के जो स्टैंडर्ड फंक्शन के फॉर्म दे रखी है उनके साथ। ऐसा फॉर्म देखो जिसमें एक्स स्क्वायर आ रहा है और उसका आगे गुणनखंड नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए आपके पांच टाइप के हैं, तो पांचवा जो टाइप है इसमें एक्स स्क्वायर की टर्म आ रही हो और आ रही है और इसकी कंडीशन क्या है, x square plus b x plus c, जो यानी यहाँ जो एक्स स्क्वायर की टर्म आ रही है उसका आगे गुणनखंड नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर आपका ये लागू होगा। तो यह लागू होता है तो इसको कैसे लागू करते हैं हम, यहाँ पे लिखते हैं माना लागू केवल किस पे करना है, आपके इस फंक्शन पर लागू करना है। एक बट्टे एक्स माइनस वन गुणा एक्स प्लस वन गुणा एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर ए बट्टे यहाँ जो पहला आपका गुणांक है, बी बट्टे जो सेकंड नंबर का गुणांक है। एक्स स्क्वायर प्लस वन के लिए ऊपर क्या केवल ए बी नहीं लेना है, क्या क्या लेना है, यहाँ जैसे बी तो यहाँ तक आ गया तो यहाँ क्या लेंगे, सी एक्स प्लस डी लेंगे। ओके, तो ये question थोड़ा बड़ा है और अच्छा है, बस यही है फ़र्क। इसमें आपको चार चार वेरिएबल की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अब दोस्तों हमारा यहाँ पे टारगेट होता है ए बी सी की वैल्यू फाइंड करना। तो आप कहेंगे कि ये तो बहुत आसान है, तो मैं पूछूंगा आसान कैसे है? आप कहेंगे कि यहाँ पे एलसीएम ले लो, तो इन सब का एलसीएम क्या आएगा, अब ऊपर ए के साथ गुणा कौन होगा, देखिए ए के नीचे एक्स माइनस वन आ रहा है तो इसके साथ गुणा होगा एक्स प्लस वन, जो बचे ये दो बचे हैं, ओके। बी के साथ गुणा x minus one x square plus one plus c x plus d के साथ गुणा तो इसके नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन आ रहा है तो इसके साथ गुणा होगा एक्स माइनस वन गुणा एक्स प्लस वन। यहाँ तक ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और इस तरफ ये आपका सेम टू सेम आएगा, एक्स माइनस वन गुणा एक्स प्लस वन गुणा एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब दोनों पक्षों को आप यदि ध्यान से देखते हैं तो ये और ये आपका सेम है, तो ये दोनों और कट गया, यानी आपके पास अब केवल इतना बचता। ओके, अब देखिए ए बी सी की वैल्यू निकालने की मैं आपको सबसे आसान विधि बता रहा हूँ। यहाँ पे आप टारगेट बनाओ अलग अलग गुणनखंड को जीरो करने का। पहला टारगेट बनाओ इसको जीरो करने का, तो यहाँ पे x बराबर हम क्या रखें, माइनस वन, तो ये जीरो होगा। इसका अर्थ क्या होगा, ये टर्म जीरो हो जाएगी और जहाँ x minus x plus one आ रहा है वो भी जीरो हो जाएगी, ये भी जीरो हो गई। ओके, तो केवल b के टर्म बचेगी, यानी आपके पास b का वैल्यू आ जाएगा। तो देखिए इस तरफ x नहीं है तो केवल वन ही आएगा। यहाँ पर देखिए minus one plus one zero हो गया, जीरो का इसके साथ गुणा यानी ये पूरा टर्म जीरो। बी के साथ ऐसा कुछ नहीं बन रहा है तो minus one minus one minus one का square plus one, minus one का स्क्वायर, एक्स स्क्वायर है तो एक्स का वैल्यू रखा तो एक्स माइनस वन का स्क्वायर। और यहाँ पर देखिए माइनस वन प्लस वन बन रहा है यानी ये जीरो होगा, तो जीरो का इसके साथ गुणा तो ये आपका पूरा टर्म जीरो हो गया। अब बच्चों ध्यान से देखो, माइनस वन का स्क्वायर का माइनस वन का स्क्वायर करते हैं तो ये क्या आता है आपका प्लस का वन आता है, वन प्लस वन कितना two, minus one minus one minus two, और ये गुणा बी बराबर में आपका क्या है एक, दो गुणा दो चार और ये माइनस तो माइनस चार, यहाँ माइनस चार बी के गुणा में है, इसको दूसरी ओर भेजेंगे, इसके भाग भाग में आ जाएगा और ये आपका माइनस, तो हमारे पास b का वैल्यू आ गया है। अब देखिए इसको तो हम किसी भी कंडीशन में ज़ीरो नहीं कर सकते हैं, लेकिन एक कंडीशन बनती है कि x का वैल्यू ज़ीरो रखते हैं, लेकिन वो बाद में बाद में रखेंगे। ओके, इससे अगले स्टेप में रखेंगे या नहीं रख रहे हैं। अब इसको ज़ीरो कर सकते हैं। देखिए x बराबर वन रखें तो वन माइनस वन ये ज़ीरो होगा, तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ये ज़ीरो यानी a का वैल्यू आ जाएगा। तो अब यहाँ पे हम क्या रखते हैं, x बराबर वन रखने से वन वन प्लस वन, वन का square one plus one, x का वैल्यू रखा, कुछ नहीं किया। ओके, आसान तरीका, बहुत आसान तरीका, समझो ध्यान से। यहाँ पर वन माइनस वन जीरो, यानी ये टर्म जीरो हो गया, वन माइनस वन ये टर्म भी जीरो हो गया, वन प्लस वन आपका two, one plus one two गुणा ए है बराबर एक, टू मल्टीप्लाई टू यानी दो गुणा दो चार, तो इस चार ए के गुणा में है, इसको दूसरी ओर ट्रांसफ़र करेंगे, मल्टीप्लाई में होता है तो वो उसके दूसरी ओर किस में आ जाता है, डिवाइड में आ जाता है। तो ए का वैल्यू आपका आ गया प्लस का एक बट्टे चार। ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो बच्चों, हमारे पास एक ऑप्शन बचा है कि अब हम इस पूरे में x बराबर जीरो रखते हैं। ठीक है, x बराबर जीरो से देखिए, यदि आप इक्वेशन बनाकर करेंगे तो भी आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा, लेकिन उसमें मैं देखता हूँ कि बच्चों की गलती होने की संभावना काफ़ी रहती है। लेकिन ये जो मेथड है इसमें कम से कम गलती होने की संभावना है, इसीलिए मैं इस मेथड को सबसे आसान मानता हूँ। ये जो अभी हमने निकाल है ना वैल्यू, डायरेक्ट x का वैल्यू पुट करके फैक्टर को ज़ीरो करके, तो यहाँ पे देखिए x का वैल्यू ज़ीरो रखा है, आपके पास आएगा वन, x का वैल्यू ज़ीरो है तो यहाँ वन आएगा, यहाँ वन आएगा, माइनस वन आएगा, प्लस वन आएगा, माइनस वन आएगा, प्लस वन, यानी केवल जो इसके साथ कांस्टेंट टर्म आ रहे वो वो ही आएगी, तो वो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। ओके, जीरो को कहीं लिख नहीं रहा हूँ। अब देखिए इसी के साथ जो ए की वैल्यू आई है उसको पुट कर दो। ए की वैल्यू कितनी है, एक बट्टे चार, और बी की वैल्यू कितनी है, माइनस एक बट्टे चार, माइनस वन गुणा प्लस वन। यहाँ देखो c के साथ x है, यानी ये c जो है ये आपका जीरो हो जाएगा, c क्या हो जाएगा जीरो, तो केवल आएगा आपका d गुणा में माइनस वन और plus one, minus one plus one, minus गुणा माइनस प्लस होता है, और यहाँ पर एक बट्टे चार प्लस एक बट्टे चार कितना हो गया, माइनस सॉरी एक बटे चार प्लस एक बटे चार आपका एक बटे तो एक बटे दो को इस तरफ ट्रांसफ़र करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, वन माइनस एक बटे दो, वन माइनस एक बटे दो कितना होता है, एक बटे दो। यहाँ बचा कौन है, डी, माइनस वन गुणा वन, माइनस वन, यानी ये माइनस का डी, माइनस का डी बराबर माइनस एक बट्टे दो, दोनों और माइनस साइन से गुणा करते हैं तो डी बराबर आपका आ गया माइनस का एक बट्टे दो। अब देखिए हमारे पास तीन वेरिएबल की वैल्यू तो आ चुकी है। अब हमें वैल्यू किसकी चाहिए, लास्ट एंड फाइनल अपने सी की वैल्यू चाहिए। तो सी की वैल्यू कैसे निकालते हैं, देखिए x का कोई भी मान रख दीजिए, जो हमने मान रखे हैं इनके अलावा, माइनस वन जीरो एक के अलावा आप x बराबर दो रख दीजिए, ओके। और ए बी सी डी की जो जो वैल्यू आई वो पुट करते चलो। तो ए की वैल्यू एक बटे चार है, x का वैल्यू हमने दो रखा है, दो का स्क्वायर चार होता है, b का वैल्यू माइनस एक बट्टे चार है, दो का स्क्वायर चार होता है, और c का वैल्यू पता नहीं है, x का वैल्यू दो रखा है, d का वैल्यू आया आपका एक बट्टे दो, x का वैल्यू दो, दो प्लस एक। अब देखिए इसका हम कैलकुलेशन करते हैं ध्यान से। यहाँ पर देखिए चार प्लस एक पाँच, दो प्लस तीन, दो प्लस एक तीन, तो पाँच गुणा तीन आपका कितना होता है पंद्रह, ये बट्टे चार, दो माइनस एक एक, पाँच गुणा, या देखो सॉरी चार प्लस एक पाँच, और पाँच गुणा एक पाँच, और ये माइनस का आपका आ गया पाँच बट्टे चार। यहाँ पर देखिए क्या है आपके पास, टू सी माइनस एक बट्टे दो, दो माइनस एक एक, दो प्लस एक तीन। इस तीन को देखिए अंदर गुणा कर देते हैं हम, तो आपका आ जाएगा तीन बट्टे दो, और यह आ गया सिक्स सी। अब जो जो संख्याएं हैं उनको एक तरफ ट्रांसफ़र कर देते हैं, तो सिक्स सी बराबर वन माइनस, यहाँ पे देखिए इसको पहले सोल्व कर देते हैं, इसके नीचे भी चार, इसके नीचे भी चार है, तो डायरेक्ट पंद्रह में से पाँच जाएगा, आएगा कितना दस, किसका दस बट्टे चार आएगा प्लस का, तो दस बटे चार को प्लस है तो इस तरफ लाएंगे तो आपका क्या हो जाएगा माइनस का। दस बटे चार का मतलब क्या है, ये दो से पाँच बार करता है, ये दो से दो बार करता है, यानी पाँच बटे दो। ये माइनस का है तो इस तरफ लाएंगे तो प्लस का हो जाएगा। अब इसके नीचे एलसीएम कितना आ गया आपका दो, तो वन टू टू का एलसीएम आया आपका दो। तो यहाँ पर एक का दो में भाग दो बार, दो का ऊपर एक से गुणा दो, दो का दो में भाग एक बार, एक का ऊपर पाँच से गुणा पाँच, और ये माइनस चिन्ह है, ठीक है, तो माइनस चिन्ह लेना है। यहाँ पे आपका प्लस का तीन।
दो प्लस तीन कितना होता है, पाँच, प्लस का और माइनस का पाँच तो कितना, जीरो। तो c बराबर यहाँ से आपके पास जो वैल्यू निकल के आया वो क्या है, जीरो। अब जो वैल्यू निकल के आई है हमारे पास वो यहाँ मैं लिख देता हूँ नीचे सब कि देखिए ये तो वैल्यू निकालने का अब मेरे पास स्पेस नहीं, इसीलिए मैंने वाइप कर दिया है। ए बराबर एक बटे चार, बी बराबर माइनस एक बटे चार, डी बराबर माइनस एक बटे दो और सी बराबर आपके पास जीरो निकल के आया। अब ये वैल्यू निकालने के बाद हम अगला स्टेप करते हैं, ठीक है, और हम लिखते हैं नीचे नीचे अंत तो एक बटे x plus one x plus one x square plus one. A का वैल्यू कितना है आपके पास, एक बट्टे चार, बी का वैल्यू माइनस एक बट्टे चार। देखिए जो ए बी सी का वैल्यू निकालने में टाइम लगा वो ही टाइम लगता है यहाँ पे, बाकी टाइम नहीं लगता है। सी का वैल्यू कितना है, जीरो, तो ये टर्म जीरो हो गया, और डी का वैल्यू आया आपके पास माइनस एक बट्टे दो, तो माइनस को बाहर ले लेते हैं। ओके, अब कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या कर देते हैं, इसके बोथ साइड इंटीग्रेशन कर देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं कि समाकलन करने पर। देखिए यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन आई मान लेते हैं ताकि इसको बार बार ना लिखना पड़े। एक बट्टे चार कांस्टेंट बाहर आ गया, एक बट्टे एक्स माइनस वन का इंटीग्रेशन आपका सब्सटीट्यूशन मेथड से यानी प्रतिस्थापन विधि से क्या होगा, एक्स माइनस वन। कैसे, एक्स माइनस वन को आप टी मानेंगे, डी एक्स बराबर डी टी आएगा, डी टी बटे टी आएगा। डी टी बटे टी का समाकलन क्या होता है आपका लॉग टी, और टी एक्चुअल में क्या है एक्स माइनस वन, और यहाँ पर मैं अभी आपको करके दिखा देगा। यहाँ पे माइनस एक बटे चार कांस्टेंट बाहर आ गया, इसका एक बटे एक्स प्लस वन का integration log mod of x plus one, यहाँ पर माइनस एक बट्टा दो बार आ गया, एक बट्टे एक्स स्क्वायर प्लस वन का इंटीग्रेशन फिक्स होता है, क्या होता है आपका टेन इनवर्स एक्स, और ये साथ में प्लस सी हम लेते हैं क्योंकि ये हमारा अनिश्चित समाकलन है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ समझ आया है। अब मैं आपको बात बता देता हूँ कि मैंने हमने यहाँ पे इंटीग्रेशन कैसे किया। ये आपका उत्तर तो आ गया, ठीक है। मैं चेक कर लाता हूँ कि उत्तर सही है या नहीं है, क्योंकि मैं पूरा कैलकुलेशन करता हूँ, उस पर पूरा विश्वास रखता हूँ कि कैलकुलेशन हमारा सही ही निकला है। अब देखिए इसको हम यदि थोड़ा लॉग की प्रॉपर्टी से आगे लिखना चाहते हैं तो ऐसे लिख सकते हैं, एक बटे चार इन दोनों में से बाहर ले लो, और लोग में देखिए लोग m माइनस एन बराबर लोग m बटे एन होता है, तो ये प्लस का है, ये ऊपर आएगा, बटे ये माइनस का तो ये इसके नीचे आएगा, माइनस एक बटे दो टेन इनवर्स सी। तो यहाँ पे लोग की प्रॉपर्टी कौन सी काम में ली, log m minus log n बराबर लोग m बटे एन होता है। हाँ, तो अब इंटीग्रेशन बता देता हूँ। देखिए एक बटे एक्स माइनस वन का इंटीग्रेशन करना है तो हम कैसे करेंगे, इसको टी मानते हैं, तो आपका आता है डी एक्स बराबर डी टी, यानी डी टी बटे टी आ गया। इसका इंटीग्रेशन आ गया आपका लोग मोड ऑफ टी, और टी का मतलब क्या है आपका एक्स माइनस वन। ओके, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर एक्स प्लस वन का हमने इंटीग्रेशन किया है, और ये आपका इंटीग्रेशन फिक्स याद रखना पड़ता है कि टेन इनवर्स एक्स होता है। अब अगले question में मिलते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये question आपको कितने प्रतिशत तक समझ आया है, ये नीचे कमेंट करके आपको बताना अभी का अभी ज़रूरी है। इसमें कहीं गलती लगी ये भी बताना ज़रूरी है।